तो है उसने में आश्कार में चैनल यूगां शोड़र पैट और आज में आपको ग्याने ऐसे पक्षियों के नेश्ट दिखांगा जे पुसे का आपको बहुत बुदा आपको पिशार्ट कर देवाएं वीडियो इसे हिंदी में मुंतर पक्षी में कहां साथ है उसका गोष्ट का सबसे सुंदर माना जाता है इस घोष्टे का पेल यानी दर पक्षी मनाता है इस घोष्टे को बढाने के लिए घाष की लब्बी पत्यों का इस्तमाल बता है जब उसे घोष्टे का बेसिक स्ट्रक्चर बनाने के लिए घोष्टे को बनाने के लिए बुसला बनाने की प्रोसेस अगस्ट में शुरू होती है और फब्रेरी आत्राते मो फूरी हो जाती है हमें पर इसका बुसला देखने में तो कफूसाइब जिन्ना लगता है और उसे फिमेड गोल्ट जिनके कोई गोल्टे काम करकर बनाती है यह जोसला पांच से साम तिरों में रडी हो जाता है यह तीस से साम फीट के उचार पर इस खोसले को बटन है खोसले को बनाने के लिए स्पाइडल से इसको प्रेशाम और पेड़ की बस्ली डालियों का इस्तमाल खोता है यह जोसला बहुती ज्यादा बुलाया खोता है और बहुती ज्यादा प्रेशिबल यानि इलास्टिक जैसा खोता है जोकी ऐसा घोसला है जिसमें पक्षियों के बच्चे बढ़ते जाते हैं और यह घोसला में धिरे धिरे करके बढ़ते ही जाता है वार्डीकल इगल जिसे हिंदे में च्री या भाज के नाम से भी चारा जाता है अब वख्षी ही इतना ब३ड़ा है तो गोशला इतना पुड़ा होगा वख्षी के बहुत दिक लंब चोड़ा होता है आपक्षी अपना खोसला उचे पेड़ पर सोखे घासों लखडियों से बनाते है तें पेटर्स पर फ्लोरिडा में बार्डेकर द्वारा बनाएं गया घोसला इस तूरियों में सबसे बड़ा है यह सुनकर आपको अजीब लबेगा कि किसी का नेट खाया भी जा सकता है जो इते वार नेट बनाता है उसे खाया भी जा सकता है यह साउसेस एशिया यानि इंडिया के अंदमान नाइकेवल के इलागे में पाय जाते हैं यह पक्षी अपना घोसला अधेरी गुपाव में बनाते हैं यह घोसला गुपाव के जिपारों से चिपकता हुआ फुपता बन यह अपना नेट अपने ही सलाइवा यानि लाड़ से मुनाते हैं जिसके वज़े से इन्हें खाया भी जा सकता है जब दूप इनके लैश्टों पर पड़ती है तो यह वाइट गोर्ड न तरह चमकते हैं यह खुबसूरों जैसे दिखने वाले पक्षी नदिर के किनारे वन्ना पर समूंदर के किनारे पाई जाते हैं कर समय यह मिटे के दुवारों पर टटनल बनाते हैं जिससमें यह पालते साथ अंडे देते हैं कोर्डों ही बेल फिमेल गोश्ने की रक्षा करते हैं यह हऊर्णेट मंधू मंखी मोर्ट्ष को अपनार है सब्सक्राइब करते हैं और नर्व खाना लाने का करता है जादा उच्छाइब ना होने के कारण इन वार्ट को हमेशा जो करते हैं क्योंकि इनके घोष्लों पर हमेशा साफ हो का खत्रा मनराता रहता है इसे इसलें आ जाता है क्योंकि यह जालता जूट में ही अपना घोष्ला बनाते हैं इसके इन वड़े घोष्ले में पांच से सोफ होल्स होते हैं जिसमें दस से तीन सोफ से भी जादा पक्षी रहे सकते हैं आपना भुष्ला पेड़ पर छोटी-छोटी घास की तिल्यों और छोटी-छोटी डेंडियों से बनाते हैं इन वारे एक ही पेड़ पे इनके चाट से पांच घोष्ले दिख जाते हैं लेकिन अगर पेड़ और बढ़ा हो तो इनकी घोष्लों दिसम्ग्या और ही बढ़ जाती हैं पक्षी सालों साल एक ही घोष्ले का इस्तवाल करते हैं और ये घोष्ले में बहुती बड़े होते हैं सचमुच में बहुत बार स्पैरों जैसे पक्षी भी इनका घोष्ले का इस्तवाल करते हैं और वो सोचते होंगे कि चलो इतना बड़ा भूसला है हम भी इस्तपाल कर ले थोड़ा भूसल ये अपना भूसला जान तर पानी पर तरता हुआ पराते हैं और जादा जुट मेराना पसंद करते हैं चोटी चोटी लगड़ी और घास के तिल्लियों से ये अपना भूसला बूसला से है पादी परता हुआ इसकार मचलियों को बनाते हैं और प्रेड के वाकत बच्चों का अच्छे से पालन हो और अच्छी मातों पेट खाना बिले इसलिए पानी पेटता तो हुआ बढाते हैं लेकिन पानी में आने वाले बतलाओं के वजह से इनके भूसला वह हमेशा होता है कोड़ की तरह अप्रिकर के माला भी अपना घूसला पानी बेखने को हुआ बढ़ते हैं और ये जादानी सोर्ची पानी जगा पर अपने अंदर देते हैं बच्छियों पर शेकार करते हैं अपने अंदर लगता हैं जिससे इनको बहुत रिंक करवी ऑर बहुत अच्छा महसूस होता है रे जब ये मेल वड अपने अपने पंगों के उनको लगता है तो ऐसा दिखता है की उस मेल बढ़ के दो नंआए बहुत जादा टानने हैं वारेश के मौसम में साथ से आप अंडे देते हैं और वो गॉल्डन करार के होते हैं जिन पे ब्लैक लाइज होती हैं और वो दिग्रम में बहुत भी सुन्दर बिखते हैं तेलर बर्ड ये जरातार हाला बरी जर्णे जैसे जंगल गाराश इन जगया पर पाय जाते हैं ये अपना घोसला पेड़ की छुटी-छुटी पंत्यू पर बनाते हैं यह वत्तों में किनारे में अपनी चोट से होल करते हैं फिर उसे स्पाइडर सिल कुल देती है। फिर उस खोसने कंदर मुलायां चिलक पर है और इस खोस्ते मुलायां होते हैaje और भोर्ण जैसा दिखता है। पता है हमारे प्लोट में भी पेला पड़ आती है उसने बिल्कुल ऐसा ही घुष्णा बनाया है उसने उसके अंदर पच्चे भी जीरेज है रेट और में ये इंडिया भुटा नेपवाल जैसे देशन में पार जाते हैं इनके चोज बहुत की लोपी गुमावतार और मस्बूस होती है यह अपना गोस्ता बनाने के लिए पेड़ के खोखले इसले का इस्तमाल करते है इंडिक भुष्णे बात होते हैं जिसे बहां से तीचे तेल धका जाता है सरफ खाना देने के लिए चोटी, नहीं देदी मर निसी जगै अपनी हैंрип बरेड़ें के सवाइब मादा वसले के अंदर ही रहती है और वो इक्री तेल अंदर है जब काम लिकलक हैं उटने के का जाएं और वो तीर महईने तक वोसले के अंदर ही रहती है और खाना लाने के काम मेली करेगा और इस वक्त में बच्चों के लिए ही नहीं बच्ची मादोहां में होट पिल के लिए भी खाना अम लाता है और वो उसे छोटी से चुगार का इस्तमाल करता है उन दोनों को खाना देने के लिए और वो उसे छोटी से चुगार से खाना पुचाता है इंडिया में इनका शिकार दुबाईयों के लिए और खाने के लिए किया जाता है इसलिए इनकी प्रजाती लूप्त होती जाना ही है इसे हमने इसे हमें रोपना ही होगा जीने वर्ड ये जालतार साउस अमेरिका में पाई जाते हैं उनके घोस्टावार की तक्षिक देखकर आपको दिमाक शौक देना आपके हो फुर जाएंगे इस वर्ड का वियर्णार रूपोर्जर फोल्डरों है जो एजेटीना का फ्रॉस्ट्रेक पक्षी है घ्ञास च्षटे तिनकों और डीटर से अमना गुस्ताव में गुष्टा शॉस्टावार जो प्रॉस्ते धर मह गारी घ्ञात्य वादिर्टीनाथार पल gerade यह तक इन।ब समीजेब यसार सब्सक्राइभ जास में फ्रॉस्टावारा आपके दोक्लूसरा जो कई हजारों पार चक égal से बाढर को कई हजारों बार के ज्काड काटने पड़ते हैं। और इस शुख्ले का च्छुट दस्ता ही एड़ाच होता है। जिससे बाश से इंजीनेर बड़ी अगर जाये, जिकारी पक्षी ना चाए एक पार गोष्मे का इस इत्माज हो जाये पार हुए, उस घोष्मे का शॉड देता है और फिर कोई दूसरा पक्षी इस घोष्मे का इस इत्माल करता है तो बाफ़ बापस मैनत करो और भुस neoद nonprofit किसी लायती है इजे και हुँ और वो अथ्र आ ब किरा है क् आई यदो आर झो ठाहद प्रिकी हो हुँ खड़े रेकी हुँ आभ यजे र exceptu nest ट्र एकर अ़िसनारी शर पलीजोरी हुँ आभ नऐी लुदे कि लायती है ट्रया हुँ कर दो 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 कर